MP Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं अशोक सोनी। अब बात करते हैं कि congress जो आने वाले चुनाव में बजरंगबली के नाम पे नैया पार लगाने की कोशिश करते हैं। अब माइनॉरिटी से बात करते हैं कि कितनी क्या सोचते हैं लोग। आप बताइए कि congress सोच रही है कि बजरंगबली के नाम पे नैया पार लगाने के आने वाले समय आप क्या सोचते हैं? माइनॉरिटी को अनदेखा कर हिंदुत्व की तरफ जा रही है बीजेपी।
देखो, इनके लिए ना हिंदुत्व मुद्दा है और ना इनको किसी दूसरे धर्म से। इनका जनेऊ भी जो है ना समय पड़ने पर ही निकलता है। जब इनको अपने को हिंदू बताना रहता है तो इनको जनेऊ निकल जाता है, जब ज़रूरत पड़ती है तो टोपी निकल जाती है, मज़ारें याद आ जाती हैं। जबकि देखा जाए तो मुसलमानों को जड़ से ख़त्म करने का काम जो है वो congress ने बरसों से करते आई है। जो बेसिक मुद्दे हैं मुसलमानों के, उस पर कभी ध्यान नहीं दिया और इन्होंने ध्यान दिया इस बात पर कि मुसलमान पढ़े लिखे नहीं, अशिक्षित रहे तो अशिक्षित रहेगा तो ये जैसा चाहेंगे उसको मोल्ड करते रहेंगे, डराते रहेंगे।
आप क्या मानते हैं कि congress जो हिंदुत्व के मुद्दे पर जा रही है, बजरंगबली के नाम पे नैया पार लगा रही है, लगाने के मूड में क्या सोचते हैं आप इस बारे में?
देखिए, congress ने मुसलमानों के लिए वैसे कभी कुछ नहीं किया और हमेशा congress ने भारतीय जनता पार्टी से डराने की कोशिश की है मुसलमानों को, ये कहकर कि बीजेपी आपके ख़िलाफ़ है, आपको देश से निकाल देगी और आरएसएस आपके ख़िलाफ़ है। लेकिन मुसलमान जो है अल्पसंख्यक का, वो समझ चुका है कि भारतीय जनता पार्टी उनके ख़िलाफ़ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी तो ऐसी पार्टी है।
आप ये बताइए कि congress कितना क्या फायदा मिलेगा इसको माइनॉरिटी के छोड़कर हिंदुत्व के मुद्दे पे जाए
congress को डेफिनेटली कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा इससे, क्योंकि congress तो शुरू से मुसलमानों का शोषण करती आई है, अल्पसंख्यकों को शोषण करती आई है। आप देखें कि जब भारत आज़ाद हुआ तो मुसलमानों का शिक्षित का दर जो था, लिटरेसी दर, वो एटलीस्ट 33% था और अभी 3% है। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि मुसलमानों का तो लॉस हुआ है अल्टीमेटली। congress ये चाहती ही नहीं थी कि मुसलमान पढ़ें और मुसलमान आगे बढ़ें। मुसलमान पढ़ेंगे, मुसलमान आगे बढ़ेंगे तो उनसे सवाल करेंगे, नौकरी मांगेंगे। अल्टीमेटली वो नहीं चाहते थे कि वो मांगें और अपना एक वोट बैंक बनाकर उनको हमेशा हमेशा इस्तेमाल करते रहें।
तो माइनॉरिटी को अनदेखा करें बजरंगबली के नाम पे वोट कमाना चाहिए, नैया पार लगाना चाहते हैं।
देखिए, अभी कर्नाटक के जो के रहमान साहब हैं, congress के राज्यसभा <clears throat> पूर्व राज्यसभा सचिव जो हैं, उन्होंने ये ऑलरेडी कहा है कि जो भारतीय जनता पार्टी है वो बजरंगबली, जय बजरंगबली का नारा देकर मुसलमानों को डराने की कोशिश कर रही है।
हम बात करते हैं इनसे और हमारे साथ में मौजूद है। अब आप बताइए कि क्या मानते हैं आप?
देखिए, मेरा ये कहना है कि नारे लगाने से अगर कोई पक्ष डर जाए और डर के समर्पण कर दे, ये इनकी सोच गलत है। मुसलमान किसी से डरता नहीं है और मुसलमान कभी भी नहीं डरता है किसी से। और भारतीय जनता पार्टी ने अपने अल्पसंख्यक मोर्चा, जितने भी अल्पसंख्यक है वो कभी भी अब इस झांसे में आने वाले नहीं।
बात डरने की नहीं है, बात यह है कि बजरंगबली का नाम लेके congress नैया पार कर लगाने जा रही है। माइनॉरिटी को पहले माइनॉरिटी के नाम पे राजनीति करती थी, इस बार बजरंगबली के नाम पे, तो आप कैसा समझते हैं?
नहीं, इससे कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा उनको, congress को। मेरा ये कहना है कि बजरंगबली का नारा लगाने से इनको कोई भी फ़ायदा मिलेगा नहीं, क्योंकि मुसलमान समझ चुका है, मुसलमान शिक्षित हो चुका है। जो सरकार मोदी जी की है उसके अंदर मुसलमान ने इतनी तरक्की कर चुका है कि अब इनके झांसे में आने वाला नहीं और इनकी वोट बैंक का मामला चलने वाला नहीं है। इन्होंने हमेशा मुसलमानों को वोट बैंक समझ के रखा है और आइंदा से इनके झांसे में कोई नहीं आएगा।
हमारे साथ एक और मित्र है जो बात करना चाह रहे हैं उनसे कि आप बताइए क्या हिंदुत्व का मुद्दा congress को कितना फायदा पहुंचा सकता है, क्या नैया पार लगेगी congress की?
देखिए, ये अगर भगवान का नाम लेकर और मैदान में उतरे हैं तो सीधी सी बात है कि जब अगर आदमी गलत, जिसकी मंशा गलत हो और गलत उसका इस्तेमाल धार्मिक नारों को और इसको लेके अगर वो गलत मंशा से मैदान में उतरेगा तो उसका फल उसको भुगतना पड़ेगा और निश्चित रूप से इसके दुष्परिणाम उनके सामने आएंगे, क्योंकि इनकी नीयत खराब है।
congress
ये भारतीय जनता पार्टी के नाम पे लोगों को डराते आए हैं। ये तो मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण दूं कि अपन बचपन में सुनते थे कि वो हवेली में भूत है, जो गांव के रसूखदार लोग रहते थे वो डराते थे कि उस हवेली में भूत है, वहाँ जाना मत, और इसलिए डराते थे कि वहाँ पे इनके गलत काम होते थे।
जैसे
तो सुनिए तो आप, तो इसी तरीके से ये इस तरीके से डरा के कि भारतीय जनता पार्टी के लोग उनके संपर्क में आएंगे, उनकी नीति रीति को समझेंगे तो प्रभावित होकर उधर जाएंगे, इसलिए नए नए फार्मूले लेके आते हैं। जब इनने देखे कि ये इनकी सांप्रदायिक सोच पूरी तरीके से लोगों के सामने आ गई है, मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में जा रहा है, तो अब इनने नया फार्मूला लेके आए हैं कि किसी तरीके से धर्म के आड़ लेके और इस तरह के नारों का उपयोग करके गलत नीयत से ये पब्लिक के बीच में उतरेंगे, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
बजरंगबली के नैया पार लगाने चक्कर में congress आप कितना अच्छा मानते हैं माइनॉरिटी का?
मुझे निश्चित तौर पे ये पूरा यकीन है कि बजरंग बली जो हैं वो किसी भी गलत आदमी के, गलत नीयत की सोच वाले आदमी के साथ में कभी नहीं खड़े रहेंगे, और अगर बजरंग बली नहीं खड़े रहेंगे तो इनकी नैया पार नहीं होगी। इनको निश्चित रूप से अपनी नीयत साफ करना पड़ेगा और अपनी नीतियों को लेके बताएं।
यहाँ जो बात जो सामने निष्कर्ष निकल के आया कि congress के नाम पे नैया पार लगाने की कोशिश कर रही है, इसका कोई फायदा अल्पसंख्यक माइनॉरिटी के लोग नहीं मानते हैं। अशोक सोनी, MP Tak, बुरहानपुर।